नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज से हम अपनी सीरीज का पहला एपिसोड स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम ये बात करेंगे कि मानव की उत्पत्ति कैसे हुई, कैसे Human Evolution हुआ। फिर धीरे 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 हम बात करेंगे कि कैसे चीज़ें आगे बढ़ी और international relations पर आएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारे ब्रह्मांड की और पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई। हमारे ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी करीब करीब 1380 करोड़ साल पहले। 1380 करोड़ साल पहले एक थ्योरी है जिसे कहते हैं big bang theory. Big bang theory. इस थ्योरी के अनुसार करीब करीब 1380 करोड़ साल पहले हमारे ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी। हर तरफ केवल गैस के कण थे, कुछ धूल के कण थे, कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स थे, सब बिखरे हुए थे। फिर धीरे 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 वो इकट्ठा होना स्टार्ट हुए, धूल के बादल बने, फिर उनमें धीरे धीरे और कण जुड़ने लगे, धीरे धीरे उनका मास बढ़ने लगा, यानी कि भार बढ़ने लगा। करते करते अलग अलग सेलेस्टियल बॉडी बनी, किसी में कहीं प्लेनेट बना, कहीं एस्टेरॉयड बना, कहीं पर बाद में फिर सूर्य बना, कहीं आकाशगंगाएं बनी। ये सारे फॉर्मेशंस होते रहे। इन सब में ये एक लंबा प्रोसेस है, इस पूरे को एक्सप्लेन करने का मतलब है फिर पूरी यूनिवर्स की बात करना, उतना डीप नहीं जाना हमें, थोड़ा मोटा मोटा आइडिया रखना है कि दुनिया में चल क्या रहा था। काफ़ी जो धूल के कण थे उन सबको मिलाकर के एक छोटा सा प्लेनेट टाइप का बना, जिसका साइज आज की पृथ्वी के साइज से एक चौथाई था। छोटा सा प्लेनेट बना जिसका साइज वन फोर्थ था। चलो साहब बन गया। फिर धीरे धीरे और भी प्लेनेट्स बने, हमारा सूर्य बन ही चुका था। फिर सूर्य के पास में पांच प्लेनेट थे। एक का नाम था Mercury, वीनस, earth, mars. ये Jupiter नहीं था, एक थिया नाम का प्लेनेट था, Theia. Mercury, Venus, earth, Mars, Theia. ये थिया नाम का जो प्लेनेट है ये बहुत बड़ा प्लेनेट था। ये किसी भी प्रकार से पृथ्वी से आकर के टकरा गया। टकराने के बाद में दोनों में कोलिजन हुआ। कोलिजन के बाद एक बड़ा सा प्लेनेट बनकर के उभर के आया, जिसे हम आज पृथ्वी कहते हैं। और टकराने के बाद एक टुकड़ा भी छिटक करके दूर गया, जिसे हम आज मून या चंद्रमा के नाम से जानते हैं। तो ये थिया नाम का प्लेनेट था जिसके टकराने की वजह से पृथ्वी का साइज, जो कि आज के साइज से पहले वन फोर्थ था, वो प्रेजेंट साइज में आया। यानी कि आज पृथ्वी का आकार वो है जो हम देख रहे हैं, जस्ट because of थिया नाम के प्लेनेट। ठीक है, और चंद्रमा भी इससे छिटक करके अलग बना। इसको कहते हैं big splash theory. Big splash, big splash, splash माने कहीं पर एकदम छाप मार दे ना तो पानी छिटकता है, तो उस तरीके से इसी से हमारा चंद्रमा बना, ऐसा हम मानते हैं। तो स्टार्टिंग में जो पृथ्वी थी वो धूल के कणों का एक बादल थी। धीरे धीरे उसमें मास एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हुआ, यानी एकत्रीकरण स्टार्ट हुआ। फिर धीरे से ये प्लेनेट आकर के टकरा गया इससे। उसके बाद में पृथ्वी का जो है आकार और बड़ा हो गया, मास यानी कि भार और बड़ा हो गया, गुरुत्वाकर्षण बल भी आ गया, क्योंकि साइंस का एक नियम है जितना ज़्यादा भार होगा उतना ही ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण होगा, यानी ग्रेविटी होगी। तो ग्रेविटी के प्रभाव में पृथ्वी का निर्माण होता रहा। फिर समय के साथ पृथ्वी पे बहुत सारे एस्टेरॉयड भी टकराने लगे। टकराने के कारण क्या हुआ, यही पृथ्वी पर धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ने लगा, क्योंकि बड़े बड़े उनका पिंड थे, एस्टेरॉयड थे, टकराते थे, हीट जनरेट होती थी, काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता था। इसकी वजह से पृथ्वी बन गया आग का गोला। और ब्रह्मांड में जैसे जैसे एस्टेरॉयड कम होने लगे, टकराहट भी कम होने लगी और आग का गोला भी धीरे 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 ठंडा होने लगा। आप बात समझ गए? पृथ्वी पहले क्या थी? धूल का या गैसों का एक बादल थी जो धीरे धीरे इकट्ठा होता गया, पास आता गया। फिर एक छोटा सा प्लेनेट बना था, उसमें एक बड़ा सा प्लेनेट और टकरा गया, पृथ्वी का प्रेजेंट साइज आ गया। लेकिन आग का गोला भी नहीं बनी है, इसमें एस्टेरॉयड टकराएंगे बहुत सारे, तब पृथ्वी आग का गोला बन जाएगी, लंबे समय तक बनी रहेगी, क्योंकि एस्टेरॉयड टकराए जा रहे हैं, टकराए जा रहे हैं। फिर धीरे धीरे जैसे जैसे एस्टेरॉयड कम होते जाएंगे, पृथ्वी में जो हीटिंग है वो भी कम होती जाएगी और समय के साथ पृथ्वी ठंडा होने लगेगी। बात समझ गए? अब पृथ्वी घूम भी रही है। अब किसी भी चीज़ को आप घुमाओगे तेज़ी से तो उसमें जो भारी चीज़ें हैं वो एक तरफ हो जाएंगी, हल्की चीज़ें एक तरफ हो जाएंगी। टकराने के कारण यहाँ पे क्या है, हीटिंग हो गई थी। हीटिंग की वजह से यहाँ पर जितने भी एलिमेंट्स थे, जितने भी पदार्थ थे, वो सब मोल्टन अवस्था में आ गए थे, गल चुके थे। अब धीरे धीरे जैसे earth सॉलिडिफाई होगी यानी पृथ्वी ठोस होगी, तो जितनी भी भारी चीज़ें हैं वो नीचे बैठेंगी और हल्की चीज़ें ऊपर आ जाएंगी। तो जिनका भार कम था या जिनकी डेंसिटी कम थी वो ऊपर की तरफ आ गई, जिससे कि हमारी भूपर्पटी बनी, earth क्रस्ट बनी, जिसे हम earth क्रस्ट कहते हैं। उस earth क्रस्ट में धीरे धीरे क्या हुआ, कुछ गैसेस रिलीज होने लगी, उन गैसेस के रिएक्शंस की वजह से और गैसेस बनने लगी, और समय के साथ जितने भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एलिमेंट थे वो भी टकरा करके रिएक्शन करने लगे और वाटर वेपर बनने लगी। वाटर वेपर बनी है जलवाष्प, क्योंकि टेम्परेचर अभी भी ज़्यादा है इसलिए जलवाष्प बनी हुई है। पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी हो रही है, धीरे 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 हानिकारक गैसें कम हो रही हैं। अब जन्म होता है एक bacteria का, ऐसा bacteria जो फोटोसिंथेसिस के जरिए अपना भोजन बनाता है। इसे ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, इसे कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत है, उससे अपना भोजन बनाता है, उससे अपने आप को जिंदा रखता है। इसका जो सेल था वो प्रोकैरियोटिक सेल था। प्रोकैरियोटिक सेल उसे कहते हैं जिसमें न्यूक्लियस पूरी तरह से डेवलप नहीं होता, वो साइंस की बात है, उसे छोड़ो। बट एक bacteria जैसा कुछ आया, उस bacteria की विशेषता थी कि एनवायरनमेंट में से जितनी भी हानिकारक गैसें थी, जैसे मैंने यह नाम लिख दिया है, आप इसे देख लेना, जितनी भी हानिकारक गैसें थी उनको एब्जॉर्ब करता था। ऐसे कई सारे bacteria थे, एब्जॉर्ब करते थे और ऑक्सीजन रिलीज करते थे। फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं ना, फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, ऑक्सीजन रिलीज होती है। इन्होंने धीरे धीरे ऑक्सीजन बनाना स्टार्ट किया और विद the time क्या हुआ, इसी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में वाटर वेपर भी प्रेजेंट थी और लाइफ फॉर्म्स भी जनरेट होने लगी। छोटे छोटे और जीवाणु पैदा होने लगे, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स पैदा होने लगे। इन्हीं का समय के साथ एवोल्यूशन हुआ। आप कहेंगे एवोल्यूशन का मतलब क्या है? एवोल्यूशन का मतलब ये होता है कि समय के साथ, कंडीशन के साथ, क्लाइमेट के साथ अपने आप में बदलाव करना, अपने रूप में परिवर्तन लाना, समय के अनुसार अपने आप को ढाल लेना। पहले आप एक bacteria थे या यूनिसेलुलर थे, फिर बाद में कहीं एक ऐसे रीजन में पहुंच गए जहां पर क्लाइमेटिक कंडीशन कुछ और थी, आपकी बॉडी को किसी और तरीके से अडप्ट करना था, तो आपने अपने आप को किसी और तरीके से इवॉल्व किया, अपने अंदर चेंजेस किए, तो पता चला उस जगह पे दूसरे तरीके के लोग तैयार हो गए। फिर तीसरी जगह गए, वहाँ दूसरे तरीके के लोग तैयार होने लगे। ऐसे ही अलग अलग कंडीशंस में अलग अलग एवोल्यूशन होने लगे। इसी को कहते हैं थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, यानी कि कैसे पृथ्वी में अलग अलग जीव जंतु आगे बढ़े और अलग प्रजातियां पैदा हुई। तो हमने बात करी थी कि 1380 करोड़ साल पहले बिग बैंग हुआ था, बिग बैंग हुआ था। इसके बाद जो हमारी पृथ्वी है ये करीब करीब 450 करोड़ साल पहले बनी थी। पृथ्वी की बात कर रहा हूं जो पूरी तरह से। इसके बाद भी 370 करोड़ साल पहले पृथ्वी पर जीवन आया, लाइफ, और धीरे धीरे अलग अलग प्रजातियां इवॉल्व होने लगी। जिस प्रजाति की बात हम करना चाह रहे हैं वो है मानव प्रजाति। अब बात करते हैं कि मानव प्रजाति कैसे अस्तित्व में आई। तो देखिए, मानव नाम की जो प्रजाति है ये स्टार्ट हुई थी प्राइमेट से। प्राइमेट जानते हैं? प्राइमेट मतलब जो ऐसे जीव जंतु जो बंदर जैसे दिखते हों, जो झुंड में रहते हों और अपना जीवन यापन करते हों, जिन्हें दूसरों से खतरा हो इसलिए झुंड में रहते हों, जिन्हें भोजन प्राप्त करना हो इसलिए झुंड में रहते हों, इस तरह के जीव जंतुओं को प्राइमेट्स कहते हैं। हालांकि प्राइमेट से पहले भी थे कुछ हमारे पूर्वज। वहां से बात करने के बजाय हम बात करते हैं कि ह्यूमंस यानी कि प्राइमेट्स का इतिहास क्या है। तो देखो, लगभग एक 1.2 करोड़ वर्ष पूर्व प्राइमेट्स अस्तित्व में आए। अब आप कहोगे इनका एवोल्यूशन कैसे हुआ, इनसे पहले कौन था, क्या था, ऐसे बहुत प्रजातियां रही होंगी, कहाँ कहाँ तक एवोल्यूशन हम खोजेंगे, वो बहुत मुश्किल है खोजना। आप जानते हैं पूरे ब्रह्मांड में आज तक जितना हमारा अनुमान है करीब करीब वन ट्रिलियन स्पीशीज हैं। वन ट्रिलियन यानी एक लाख करोड़ स्पीशीज हैं, जिसमें आज तक हम जो खोज पाए हैं उनमें शायद 20 लाख के आसपास स्पीशीज को हम खोज पाए हैं, बाकी तो पता ही नहीं है। तो इतनी स्पीशीज थी। अच्छा, ये सारी जो मैं बातें बता रहा हूं आपको, ये एक किताब में दी गई है। किताब का नाम है sapiens, ठीक है ना, काफ़ी मशहूर किताब है और ये इसराइल के एक फिलोसोफर हैं, ये काफ़ी पढ़े जाते हैं पूरी दुनिया में। इन्होंने एक किताब लिखी है और इन्होंने इसमें बताया है कि कैसे मानव की उत्पत्ति हुई और कैसे हम प्रेजेंट कंडीशन तक आए। ये सारा फैक्ट और डेटा मैं वहीं से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो जो प्राइमेट्स हैं, प्राइमेट्स भी आगे जाकर के दो सेक्शंस में बटे। इनमें एक थे आपके एप। एप यानी कि जो आप देखते हो ना चिंपैंजी, आजकल भी देखने को मिलते हैं, या आप देखते हो गोरिल्ला, गोरिल्ला देखने को मिलता है। जो इस प्रकार की श्रेणी है जो थोड़ा झुक के चलती है, बंदर जैसी होती है, उसे कहते हैं एप। और इसके बाद जो दूसरी प्रजाति थी वो थी हमारी homo sapiens वाली। homo sapiens सबसे लास्ट में आए, इससे पहले भी कई सारी प्रजातियां आ चुकी हैं जिनके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो हमें इनसे भी मतलब है नहीं, क्योंकि ये पहले भी थे, ये आज भी हैं। एक सेक्शन और था जो धीरे धीरे इवॉल्व होता गया, इवॉल्व होता हुआ आज homo sapiens तक पहुंच गया है। आप कहोगे कि साहब एक बात बताइए, एक जमाना था, ऐसा बताते हैं कि हर जगह सिर्फ बंदर ही बंदर थे या बंदर हमारे पूर्वज थे और उन्हीं से बाद में मानव बने, तो सबके सब पूर्वज क्यों नहीं मानव बन गए? ऐसा कई बार आपके दिमाग में प्रश्न आता होगा। इसका जवाब ये है कि मानिए कि आप किसी गांव में रहते हैं, आपका एक गांव है कोई, उस गांव में बहुत सारे लोग हैं। उस गांव में से कुछ लोग चले गए दिल्ली नौकरी करने, कुछ लोग चले गए बगल वाले शहर में नौकरी करने के लिए, कुछ लोग चले गए विदेश में नौकरी करने के लिए, और कुछ लोग गांव में ही रह गए। बात समझ गए आप? समय के साथ पचास साल बाद मुलाकात हुई। अब जो गांव वाले थे, जिनका रहन सहन, खान पीन, उठना बैठना जैसा था, वो आज भी वैसे ही दिख रहे हैं। जो विदेश गए थे, अब उनको हम देख रहे हैं तो एक अलग ही तरीके के लोग दिख रहे हैं, गोरे चिट्टे टाइप के हो गए हैं, अलग तरीके के कपड़े पहन रहे हैं, मॉडर्न कपड़े पहन रहे हैं, गाड़ी से उतर रहे हैं और बात करने का तरीका अलग है, खान पीन में भी बदलाव आ गया है, उनका अलग ही दिख रहे हैं वो। जो दिल्ली गए थे उनमें भी काफ़ी अलगपन देखने को मिल रहा है। माना कि वो उतने ज़्यादा एडवांस नहीं दिख रहे हैं, मगर हाँ पहले की स्थिति से काफ़ी बेहतर हैं। जो बगल वाले शहर में गए थे वो भी काफ़ी हद तक बेहतर हैं, मगर हाँ बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं है। तो होता क्या है कि जब स्टार्टिंग में लाइफ फॉर्म स्टार्ट हुआ था, यानी कि जीवन की उत्पत्ति हुई थी, तो जीवन किसी एक जगह पे नहीं हुआ था, कई जगह पर एक साथ हो गया था। तो डिपेंडिंग अपॉन कंडीशन, यानी कि देश काल परिस्थिति के अनुसार उसमें कैसा बदलाव हुआ, उसके अनुसार वहां की प्रजातियां तो बदली और कहीं और की नहीं बदल पाई। जैसे गांव में जो आदमी रह रहा था वो आज भी, उसको आज भी लगता है कि सुबह पाँच बज गए तो उठना चाहिए, लेकिन जो अमेरिका में रह रहा है उसे लगता है पाँच बजे तो सोने का टाइम है। तो दोनों में अंतर क्यों आया? क्योंकि वो यहाँ से वहाँ चला गया, है ना। मानव की उत्पत्ति भी बताते हैं कि अफ्रीका से हुई है, सारा कुछ जो है अफ्रीका सेंटर पॉइंट था, वहां से मानव धीरे धीरे दुनिया में फैला और वहां से अलग अलग इवोल्यूशन हुए। जो प्राइमेट्स की मैं बात कर रहा हूं, जो सबसे पहली हमारी स्पीशीज थी वो पूरी दुनिया में फैली और वहां की देश काल परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाला और बदलते गए। जैसे जिराफ के बारे में आपने सुना होगा कि जिराफ की गर्दन इतनी ऊंची क्यों होती है, क्योंकि कई वर्षों पूर्व जब जिराफ ने खाना खाने की कोशिश करी तो गर्दन उचका करके पेड़ के पत्ते खाने का प्रयास करता था, तो उचकाते उचकाते समय के साथ क्या हुआ, उसकी गर्दन ही ऊंची हो गई।
हर चीज़ में ऐसे बदलाव आता है, हर चीज़ समय के साथ इवॉल्व करती है, हर चीज़। पृथ्वी भी कर रही है, मानव भी कर रहा है, हमारी हरकतें भी कर रही हैं, खान पीन भी कर रहे हैं, कपड़े भी कर रहे हैं, जीव जंतु भी कर रहे हैं। जैसे आजकल हम मोबाइल का प्रयोग बहुत करते हैं, तो जिसमें सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है अंगूठे का, टाइपिंग वगैरह में। आजकल ये वाला अंगूठा, यानी अगर राइट हैंडर है तो ये वाला अंगूठा बहुत यूज़ में आ रहा है। हो सकता है कि आने वाली पीढ़ियों में इस अंगूठे का साइज़ हो सकता है बड़ा हो जाए, हो सकता है छोटा हो जाए, कुछ भी हो सकता है। आजकल ईयरफोन बहुत सुन रहे हैं, हो सकता है आने वाले समय में जो कान में सुनने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाए, आंखें कमज़ोर हो रही है लोगों की, हो सकता है आंखों का साइज़ छोटा हो जाए, हाइट कम हो ही रही है समय के साथ। तो इसे कहते हैं एवोल्यूशन। एवोल्यूशन नकारात्मक भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, दोनों ही चीज़ें हैं। ये तो हो गई एक बात। अब हम बात करते हैं इस पूरी स्थिति की। देखिए, इस स्थिति की बात करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि हमेशा दो पहलू लेकर के हम चलेंगे। पहला एक पहलू होता है ज्योग्राफी का, ठीक है, ज्योग्राफी का, ज्योग्राफी में क्या-क्या चेंजेस आ रहे थे, और दूसरा पहलू होता है बायोलॉजी का। ज्योग्राफी में भी दो पहलू देखने पड़ेंगे, एक एटमॉस्फेयर का, आपने सुना होगा तीन कंपोनेंट्स हैं हमारी पृथ्वी में जो मेजर कंपोनेंट्स हैं, एक एटमॉस्फेयर, एक हाइड्रोस्फीयर और एक लिथोस्फीयर। एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल, हवा में क्या चीज़ें हो रही है उसकी बात हम करें। हाइड्रोस्फीयर यानी कि जलमंडल, जल में क्या हो रहा है उसकी बात करें। और लिथोस्फीयर यानी कि सतह, पृथ्वी यानी रॉक पर क्या हो रहा है हम उसकी बात करें, ठीक है। तो इसमें हमें पहली बात करनी है एटमॉस्फेयर की, और जो दूसरी बात करनी है वो करनी है लिथोस्फीयर की। लिथोस्फीयर की यानी कि सतह, पृथ्वी की सतह, और ये क्या है, वायुमंडल, वायुमंडल। बायोलॉजी में हम क्या बात कर रहे हैं, एवोल्यूशन की। ये मैं बात बहुत देर से कर ही रहा हूं कि कैसे हम लोग इवॉल्व कर रहे हैं, एक सेल से मल्टी सेलुलर हुए, फिर अलग-अलग स्पीशीज आई, फिर अलग-अलग जो मानवों में एवोल्यूशन हुआ उस पर मैं बात करूंगा। पहले मैं इसकी बात कर लेता हूं। देखो, पृथ्वी में भी एवोल्यूशन चल रहा था। पृथ्वी में कैसे चल रहा था? पहले ऐसी एक थ्योरी है, उस थ्योरी का नाम है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। ज्योग्राफी में बताई जाती है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। विग्नन नाम के एक क्लाइमेटोलॉजिस्ट ने ये थ्योरी दी थी। इनके अनुसार पूरी पृथ्वी पे पहले सिर्फ एक ही कॉन्टिनेंट पाया जाता था। मैं इसको यहां नहीं, यहां बनाता हूं। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, इनके अनुसार पूरी पृथ्वी में पहले एक ही कॉन्टिनेंट पाया जाता था, यानी कि सिर्फ एक कॉन्टिनेंट और एक बड़ा सा महासागर। समझ गए? कॉन्टिनेंट का नाम इन्होंने रखा पेंजिया, जिन्होंने थ्योरी दी कि भाई कॉन्टिनेंट था बड़ा सा। आज जैसे हमें अलग अलग कॉन्टिनेंट दिखते हैं ऐसा कुछ नहीं था, एक ही कॉन्टिनेंट था बड़ा सा, उसका नाम था पेंजिया। और जो बड़ा सा सागर था उसका नाम था पेंथालासा, पेंथालासा। ठीक है, करोड़ों वर्ष पहले की बात है ये। धीरे धीरे क्या हुआ, लिथोस्फीयर है, रॉक है ना, दिस इज सरफेस. धीरे धीरे इस पेंजिया के दो टुकड़े हुए। टुकड़े होने का मतलब है एक टुकड़ा नीचे गोंडवाना लैंड बना और एक टुकड़ा अलग टूट करके बना, उसका नाम था लॉरेशिया। ये दो टुकड़ों में टूटा और बीच में कुछ पानी आ गया, इस पानी का नाम था टेथिस सी।
टेथिस सी, ठीक है। और इसके बाद में जो विशाल महासागर था वो था ही, ठीक। ऐसे इन्होंने कहा कि दो हिस्सों में ये बड़ा सा लैंड मास टूट गया। समय के साथ ये और दो हिस्सों में टूटा, फिर और हिस्सों में टूटा, और टूटते टूटते पूरी दुनिया में कॉन्टिनेंट्स बिखर गए। धीरे धीरे टुकड़े टूट भी रहे थे और आगे खिसक भी रहे थे। इनकी थ्योरी के अनुसार, इनकी थ्योरी के अनुसार आज भी ये काम चल रहा है और कॉन्टिनेंट्स और टुकड़ों में भी टूट रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अफ्रीका के कॉन्टिनेंट को देखें तो उसका एक हिस्सा कट करके अलग हो रहा है। समय के साथ ये हिस्सा भी टूट के अलग हो जाएगा और बीच में पानी आ जाएगा। जहाँ पानी आ जाएगा वहाँ पर एक और सागर बन जाएगा। आप बात समझ रहे हैं? तो इस तरह से ये प्रोसेस आज भी चल रहा है। हालांकि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी विगनर ने दी थी, इन्होंने अपनी थ्योरी को सिद्ध करने के लिए जो पॉइंट्स दिए थे वो पर्याप्त नहीं थे, वो बाद में गलत साबित हुए। लेकिन हाँ, थ्योरी की जो आत्मा थी, यानी कि जो ये चीज़ें हो रही हैं, ये बात इनकी सही थी कि हाँ ऐसा हो रहा है। तो पृथ्वी की सतह पर यानी रॉक पर, लिथोस्फीयर पर तो ये घटना चल रही थी, चल रही थी, चल रही है। Evolution is still going on, evolution चलता रहता है। बात करते हैं एटमॉस्फेयर में क्या हो रहा था। एटमॉस्फेयर में क्लाइमेट चेंज हो रहा था, बहुत तेजी से हो रहा था। क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज का मतलब होता है कि कभी तो पृथ्वी बहुत गर्म हो जा रही थी, कभी बहुत ठंडी हो जा रही थी, कभी बहुत गर्म हो जा रही थी, कभी बर्फ पड़ जा रही थी। तो जब जब ठंडी हो रही थी या बर्फ पड़ रही थी उसे कहते थे ice age. पृथ्वी में ऐसी कई सारी आइस एजेस आ चुकी हैं। ऐसा बताया जाता है कि करीब करीब पांच मेजर ice age आई हैं, यानी जिसमें सिर्फ बर्फ ही बर्फ बिछ जाती है और तापमान बहुत कम हो जाता है और कई सारी प्रजातियां भी विलुप्त हो जाती हैं। इसी क्रम में, यानी कि यहाँ पर अलग-अलग क्लाइमेट चेंज हो रहे थे, इसी क्रम में एक ice age आता है आज के करीब करीब सत्तर लाख साल पहले, सत्तर लाख साल पहले। तो इस ice age में क्या होता है, काफी सारे पेड़ पौधे नष्ट हो जाते हैं, बड़े बड़े पेड़ विलुप्त हो जाते हैं, सिर्फ छोटी छोटी घास बचती है। और यहाँ पर वो जो प्राइमेट्स थे जिनकी मैं बात कर रहा था, जो स्टार्टिंग में बंदर टाइप के थे, याद है, उन्होंने क्या किया, पैरों पर चलने की कोशिश करी। क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे अब है नहीं, पेड़ों पर लटक सकते नहीं है, लटकने वाला सीन खत्म हो गया। अब इन्हें धरती पर रहना पड़ रहा है, धरती पर चल के जीवन यापन करना पड़ रहा है। अब जब धरती पर चल रहे हैं तो दूसरे से बचना भी पड़ेगा, कोई दूसरा पशु पक्षी या कोई उसे मार ना दे। तो ऐसे उचक उचक के ये लोग देखते थे, ऐसे कोई दूर से आता नहीं रहा, झुंड में रहते थे, उचक उचक के देखते थे ऐसे। तो इसकी वजह से क्या हुआ है ना, उठने की आदत पड़ गई ऐसे उचक उचक के देखने की। तो उठने से क्या हुआ कि जो पहले चार हाथ पैरों पे चल रहे थे, अब थोड़ा सा दो पैरों पे आ गए, थोड़े से झुक गए, ऐसे ऐसे उचक उचक के चलने लगे। आपने देखा होगा कई जगह फिल्मों में या वीडियोस में।
यहीं से जो ये बंदरों की एक प्रजाति थी वो दो पैरों पर चलने लगी, धीरे धीरे मामला आगे बढ़ने लगा। बात समझ रहे हैं? तो 70 लाख साल पहले ऐसा हुआ और ये क्रम चलता गया, चलता गया, चलता गया, कई सारे बदलाव आते गए, आते गए, आते गए और तीन लाख साल पहले, तीन लाख साल पहले कौन एवॉल्व होकर के आया? homo sapiens, जिसकी हम बात कर रहे हैं। यानी कि फिर इस एज का क्या हुआ जो लगभग सड़सठ लाख साल की थी, इस एज ग्रुप को हम कहते हैं या इस टाइम पीरियड को हम कहते हैं pre history time period, pre history. इसी में अलग-अलग एवोल्यूशन हुए थे। तो देखिए लगभग 70 लाख साल पहले ice age आई थी जो मैं आपको बता चुका। 60 लाख साल पहले सैलेंथ्रोप्स जो है पूरी दुनिया में बिखरने लगे। ये भी एक बंदर टाइप की प्रजाति थी जिसको ये लगने लगा कि अगर हम एक जगह पर रहेंगे तो हो सकता है किसी दिन हम लोग भी विलुप्त हो जाएं, इसलिए दुनिया में बिखर जाओ। तो धीरे धीरे बिखरने लगे दुनिया में सैलेंथ्रोप्स। उसके बाद लगभग इस टाइम पीरियड में, टाइम पीरियड याद रखने की जरूरत नहीं है, आर्डिपिथेकस आए, यानी कि इनमें थोड़ा और इंप्रूवमेंट हुआ और यहाँ पर देखने को मिला कि जो ब्रेन का साइज है वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, क्योंकि समय के साथ इन प्रजातियों ने अपने दिमाग का प्रयोग करना स्टार्ट कर दिया था, इसलिए इनका जो ब्रेन का साइज है वो बड़ा होने लगा। पहले क्या होता था, जॉ लाइन है ये काफ़ी आगे तक होती थी, ब्रेन पीछे होता था। फिर धीरे धीरे जॉ लाइन पीछे जा रही थी, ब्रेन आगे आता जा रहा था, है ना। तो ये होने लगा यहाँ पर। फिर लगभग 42 से 17 लाख साल के बीच में ऑस्ट्रेलोपिथेकस काफ़ी ज़्यादा अस्तित्व में आए, इनका दिमाग बहुत तेज चलने लगा और यही वो प्रजाति थी जिसने स्टोन्स का यूज़ करना स्टार्ट किया, यानी कि स्टोन्स के ज़रिए हंटिंग करना, नुकीले पत्थर बना करके जानवरों को मारना, उससे मांस प्राप्त करना और खा करके ज़िंदा रहने का जो प्रयास है वो इस प्रजाति ने स्टार्ट किया था। धीरे धीरे इनमें और एवोल्यूशन हुआ, इनको और ज़्यादा समझ आई तो बने पैरेंथ्रोप्स। पैरेंथ्रोप्स और ऑस्ट्रेलोपिथेकस लगभग लगभग एक जैसे थे, मगर हाँ इन लोगों ने पत्थर के टूल्स का इस्तेमाल करना और अच्छे से सीख लिया था। ये लोग नुकीले पत्थरों का और प्रयोग करने लगे और ज़्यादा अच्छे से प्रयोग करने लगे, यानी कि ब्रेन का साइज और बड़ा हुआ, जॉ लाइन और अंदर गई। सिर्फ एवोल्यूशन है और कुछ नहीं है। उसके बाद जिस फैमिली की या जिस जीन की हम बात कर रहे हैं वो है homo. homo एक बड़ा नाम है, एक अम्ब्रेला नाम है, उसके अंदर कई सारी और प्रजातियां आती हैं। कैसे, देखिए, homo में सबसे पहली जो जीव आए थे या सबसे पहली जो प्रजाति आई थी वो थी homo हैबिलिस। homo हैबिलिस बहुत स्मार्ट थे। उसके बाद homo इरेक्टस आए। homo इरेक्टस वो प्रजाति थी जो रीढ़ की हड्डी सीधी रख करके चलना सीख गई थी, यानी कि इससे पहले जितनी प्रजातियां थी सब झुक करके चल रही थी। ये पहली प्रजाति थी जो बिल्कुल इरेक्ट होकर के ऐसे चल रही थी।
इसने और अच्छे से हंटिंग करना सीखा, इसने मांस को पका करके खाना सीखा। इससे पहले क्या हो रहा था, मांस कच्चा भी खाया जा रहा था, थोड़ा पका के भी खा रहे थे, लेकिन पूरी तरह से जो पका के खाने का रिवाज है वो इन्होंने स्टार्ट किया। और यहाँ से दो प्रजातियां और निकल करके आई, जिनमें से एक थी homo निएंडरथल और एक थे homo sapiens. homo निएंडरथल भी बहुत इंटेलिजेंट थे, homo sapiens भी बहुत इंटेलिजेंट थे, लेकिन समय के साथ क्या हुआ, एक मिनी ice age फिर से आई करीब करीब पंद्रह हजार साल के आसपास की, और ये जो ice age थी ये करीब करीब आज से पंद्रह हजार साल पूर्व तक रही थी, पूर्व तक रही थी। तो ऐसा माना जाता है कि शायद इसी ice age में इन लोगों की जो एक्सटेंशन है वो हो गई थी, यानी कि ये लोग विलुप्त हो गए थे। एक अंदाजा है, कंफर्म कोई भी नहीं है कि निएंडरथाल कैसे विलुप्त हुए, लेकिन homo sapiens उसमें फिर भी जिंदा रह गए और आज भी सर्वाइव कर रहे हैं और आज भी इवॉल्व हो रहे हैं। तो ये एक कहानी है, यानी कि इस पूरी कहानी में हमें क्या जानना है, हमें सिर्फ ये जानना है कि ये लोग पूरी दुनिया में फैले, फैलने के बाद धीरे धीरे इवॉल्व होते गए। ऑस्ट्रेलोपिथेकस वो थे जिन्होंने स्टोन से टूल्स बनाना यूज़ किया, उसके बाद इन लोगों ने और अच्छे से टूल्स को बनाया, और फिर homo प्रजाति आई। homo प्रजाति में homo हेबिलिस आए जिन्होंने आग को कंट्रोल करना सीख लिया। ये बात है करीब करीब 18 लाख साल पहले की, जब इन्होंने आग को कंट्रोल करना सीख लिया था, 18 से 20 लाख साल पहले के आसपास की बात है। और homo इरेक्टस आए, homo इरेक्टस ने भाग करके हंटिंग करना सीख लिया और जानवरों को पकड़ के रखना भी सीख लिया था। और फिर एक मिनी ice age आई जो पंद्रह हज़ार साल तक रही थी, और पंद्रह हज़ार साल के बाद फिर से टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ने लगा, और फिर बारी आती है लगभग दस हज़ार साल पूर्व की। इनके पूर्वज इन्हें आग जलाना सिखा गए थे। इन्हें यह भी पता था कि ice age आ गई है, कई सारी प्रजातियां विलुप्त हो गई हैं, कल को हो सकता है अगर हम नॉनवेज पे ही डिपेंडेंट रहे तो सारे जीव जंतु मर जाएंगे और हम कुछ खा ही नहीं पाएंगे। तो उन्होंने दिमाग लगाया और उन्होंने एक नया खाने का विकल्प चुना, और वो विकल्प था क्या, एग्रीकल्चर। इनको लगा कि भाई कल को ऐसा ना हो कि सारा खाना विलुप्त हो जाए, यानी सारा खाना क्या नॉनवेज ही था उनका, कल को नॉनवेज अगर विलुप्त हो गया तो हम तो भूखे मर जाएंगे, कुछ ना कुछ नया ढूंढो जिसे पका के हम खा सकें या जिसका हम खेती कर सकें, कल्टीवेशन कुछ कर सकें। तो उसके तौर पर इन्होंने एग्रीकल्चर को चुना। आग इनके पास थी, पानी इनके पास था, और एक जगह ठहर करके अब एग्रीकल्चर करने की कोशिश करने लगे। आज से दस हज़ार साल पहले की बात कर रहा हूँ। अब जो आदमी पहले खाने की तलाश में दाएं बाएं बिखर रहा था, अब एक जगह स्टेबल होना सीख गया। क्यों? क्योंकि उसे अपने खेत के पास रहना है, उसे खेती करनी है। अब एक जगह आदमी बसना स्टार्ट होगा। खेती भी कहाँ करेगा? जहां पर नदी बह रही होगी, क्योंकि पानी चाहिए। इसलिए पुरानी सभ्यताओं का विकास नदियों के पास हुआ है, क्योंकि वहाँ खेती करना आसान होता है, वहाँ विकास करना आसान होता है, अपने आप को स्टेबल करना आसान होता है, अपना घर बनाना आसान होता है। खेती ही प्रमुख जरिया थी जिसके द्वारा लोग एक जगह पर ठहरना सीखे।
रुकना सीखे, घर बनाना सीखे, फिर धीरे धीरे भाषाएं डेवलप हुई, धीरे धीरे आपसी कल्चर संस्कृति डेवलप हुई, धीरे धीरे लोगों ने सिस्टम बनाना स्टार्ट किया। अच्छा, हमारी ज़रूरत तो केवल सौ किलो अनाज था, हमने डेढ़ सौ किलो अनाज उगा लिया है, इस पचास किलो का क्या करें? अच्छा तुमको ज़रूरत है, तुम्हें चाहिए, ठीक है हम पचास किलो तुमको बेच देते हैं। तो उसे बेच दिया। तो वो जो पचास किलो तुम उसे बेचोगे तो एक्सचेंज में कुछ ना कुछ लोगे, जैसे कहते हैं बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम यानी कि करेंसी नहीं चल रही है, तुम हमारे हमसे अनाज ले लो, उसके बदले में तुम हमें कुछ कपड़े जैसा कुछ दे दो। अच्छा तुम हमसे अनाज ले लो, उसके बदले में तुम हमें अपनी एक गाय दे दो, तुम हमें अपनी एक बकरी दे दो। ऐसे सिस्टम चलता है, यानी धीरे धीरे इकोनॉमी डेवलप हुई। समझ रहे हैं आप बात? तो पहले आदमी सिर्फ जानवरों की तरह रह रहा था, फिर कुछ झटके उसे लगे तो समझ में आ गया कि कोई और जरिया भी चुनना पड़ेगा। उसने एग्रीकल्चर को चुना। एग्रीकल्चर ने न सिर्फ आदमी को खाने का विकल्प दिया, बल्कि उसके साथ में और भी चीज़ें डेवलप करवा दी। उसका घर, उसका एक जगह ठहरना, फिर भाषा, सिविलाइजेशन, इकोनॉमी, और फिर धीरे धीरे क्या होगा, आदमी खाना पीना खा करके क्या करेगा, बैठा रहेगा दिन भर, बैठे बैठे कुछ ना कुछ सोचता रहेगा, फितूर आते रहेंगे दिमाग में। और यहीं से दिमाग में फितूर आने लगे और आदमी ने सोचा कुछ और भी करना चाहिए, और यहीं से दुनिया में फसाद पैदा हुए। ऐसा नहीं है फसाद पहले नहीं थे, यहाँ से बढ़े। कहते ना पेट भरा हो, आदमी बिल्कुल सुख में अपने घर पे बैठा हो तो क्या करेगा, खाली दिमाग शैतान का घर। वहां से खेल स्टार्ट हुआ। अब ये कैसे हुआ ये हम बात करेंगे अगले एपिसोड।